Hello everyone, welcome back to Adda247 Regulatory Bodies and SO channel with me Gaurav Singh Bhadoria, your reasoning educator. So in this particular session, ये जो एक स्मॉल सेशन मैं आपके लिए लेके आया हूँ, इसमें हम देखेंगे क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है आपके Reasoning एबिलिटी सेक्शन की, specially for the SO examination, किसी भी स्ट्रीम का हो SO एग्जामिनेशन जो है। तो पहली चीज़ तो ये आपको पता होनी चाहिए आपका सिंगल लेवल एग्जामिनेशन होगा, केवल आपको एक एग्जामिनेशन देना है फॉलोड बाय इंटरव्यू राउंड। तो उसमें जो आपको Reasoning आपसे पूछी जाती है वो आपके 40 नंबर ऑफ क्वेश्चंस आएंगे, 40 आपके मार्क्स होंगे, एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा और आपको उसमें नेगेटिव मार्किंग हो जाएगी आपकी 1/4, ठीक है, अलग अलग होगा। मतलब जैसे अगर जीपीओ की बात करें तो 50 नंबर के हो जाएंगे, नंबर ऑफ क्वेश्चन आपके सेम है। SO की अगर बात की जाए तो हाँ 40 40 क्वेश्चन है, नेगेटिव मार्किंग 1/4 नंबर की रहेगी। तो जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है किस तरीके से आपको प्रिपेयर करना है, टाइम आपके पास देखिए लिमिटेड है। अगर मैं आ, और मतलब अप्रॉक्सीमेट डेज बताऊं आपको तो जून का महीना 3 दिन जा चुके हैं, बट ठीक है पूरा जून ले लो, जुलाई ले लो, अगस्त से आपकी स्कीम या आपके एग्जामिनेशन की जो साइकिल स्टार्ट हो जाएगी। तो ओवरऑल आप मान के चलिए 60 दिन है। अब इस 60 दिनों को आपको अपनी प्रिपरेशन में कैसे यूटिलाइज करना है, कितने अच्छे से आप उसको यूटिलाइज कर सकते हैं बेस्ट ऑप्टिमल वे में, वो हमें चीज़ देखनी होगी। तो उसके लिए फिर मैंने क्या किया, जितने भी टॉपिक्स हैं <clears throat> important topics for your reasoning ability section, उसको मैंने तीन कैटेगरी में, तीन प्रायोरिटी में डिवाइड कर दिया है। अब आज से भी अगर आप तैयारी शुरू, तैयारी करना शुरू करते हैं तो आपको प्रायोरिटी 1 की जो मैंने यहाँ पे टॉपिक लिखे इनको सबसे ज़्यादा, तभी ये प्रायोरिटी 1 है। इसका मतलब है प्रायोरिटी 1 है का मतलब क्या है कि इनका वेटेज ज़्यादा है, ठीक है, इनके पूछे जाने के चांसेस ज़्यादा है, इनसे जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो भी ज़्यादा होंगे। तो ओवरऑल स्कोर करने के लिए, अच्छा स्कोर करने के लिए आपको ये एक रिक्वायरमेंट चाहिए कि ये जो टॉपिक्स हैं इनमें तो आप एकदम प्रोफिशिएंट होने ही चाहिए। टॉपिक्स कौन कौन से, जैसे आपके सिटिंग अरेंजमेंट पजल हो गया, मशीन इनपुट आउटपुट हो गया, क्रिटिकल Reasoning हो गया, डेटा सफिशिएंसी हो गया। अब ये क्योंकि आपका सिंगल लेवल एग्जामिनेशन है, एग्जामिनर के पास केवल एक ही मौका है आपसे सवाल पूछने का, तो वो एक मिक्स पेपर आपका आएगा। जैसे कि बैंकिंग एग्जामिनेशन में अगर मैं इसी की आरआरबी की ऑफिसर स्केल 1 ऑफिस अटेंडेंट की बात करूं तो वहाँ प्री और मेंस है, यहाँ पे सिंगल लेवल एग्जामिनेशन है तो यहाँ पे सारे टॉपिक्स आपके इंपॉर्टेंट होते हैं। अच्छा, अब बात कर लेते हैं प्रैक्टिस की, ठीक है। तो जो भी मैं आपको एक आइडियल नंबर ऑफ क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ वो आपके डेली प्रैक्टिस के होंगे, ऐसा नहीं है कि वीकली है या मंथली, क्योंकि टाइम उतना है नहीं। अगर मैं सिटिंग अरेंजमेंट की बात करूं तो डेली कम से कम आपको 2 सेट आपको मॉडरेट एंड 2 सेट आपको मॉडरेट टू डिफिकल्ट करने ही है। मशीन इनपुट आउटपुट ज्यादा आपको नहीं करना, एक सेट भी अगर आप इस 2 महीने कर लेते हो बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी आपकी। क्रिटिकल Reasoning की आप अप टू 5 क्वेश्चंस कर लो, डेटा सफिशिएंसी की आप फिर से अप टू 5 क्वेश्चन कर लो। ये आपकी डेली प्रैक्टिस इतनी तो आपको इन टॉपिक्स ही करनी है, करनी ही करनी है, बिकॉज 40 में से कम से कम भी आप मान के चलिए <clears throat> बीस क्वेश्चन तो आपके यहीं से आ जाने। फिर अब जरूरी नहीं है कि सारे आपके पूछे जाए, ये मैंने इसका मतलब ये नहीं कि ये चालीस क्वेश्चन तो आपके यहीं पे हो गए, मैं बस आपको बता रहा हूं कि अगर डेटा सफिशिएंसी आए तो चार से पांच क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। अगर मशीन पुट, पुट आए तो एक सेट आएगा, एक ही आएगा, चार से पांच क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं चालीस क्वेश्चन में से कम से कम पच्चीस से अट्ठाईस क्वेश्चन तो आपके इन्हीं तीनों को मिला जुला कर आ जाते हैं बहुत आसानी के साथ। इसीलिए इनको प्रायोरिटी वन में डाला है, इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि इनकी प्रैक्टिस आपको थोड़ी सी ज्यादा करनी है। एंड ऐसा नहीं है कि बाकी टॉपिक्स को हमको बिल्कुल ही छोड़ देना है, नहीं, छोड़ना एक भी टॉपिक नहीं है, प्रैक्टिस हम सारे टॉपिक्स करेंगे। लेकिन बेहतर यही होता है कि हमारे पास अगर सिक्सटी डेज है तो उनको हम अच्छे से डिवाइड कर ले। ऐसा नहीं हो कि जो कम इंपॉर्टेंस वाले या फिर जिनसे एक दो क्वेश्चन पूछा जाता है उन पे हमने ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट कर दिया, because time तो लिमिटेड ही है। तो उस चीज़ को थोड़ा सा क्लियर करने के लिए आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए। वैसे अगर मैं प्रायोरिटी टू की बात करूं तो फिर आपके जितने टॉपिक्स बच गए अभी, जैसे सिलोजिज्म बच गया, इनइक्वलिटी बच गया, ब्लड रिलेशन बच गया, डायरेक्शन डिस्टेंस बच गया, ये सारे आपके टॉपिक्स हो जाते हैं। इसमें आपको दोनों करने, कोडेड क्वेश्चंस भी करने और आपको सिंगल लाइनर्स और जो आपके छोटे पैराग्राफ बेस्ड होते हैं, ये सारे क्वेश्चंस आपको किस किस में करने, सिलोजिज्म में, ब्लड रिलेशन में, डायरेक्शन में, इनइक्वलिटीज में। इनइक्वलिटीज के नॉर्मल क्वेश्चंस, बट स्पेशली जो ब्लड रिलेशन और डायरेक्शन के होते हैं, स्मॉल स्मॉल पैराग्राफ बेस्ड कि एक पर्सन है उन्हें ट्रेस करना, उसका पाथ नॉर्थ में गया, ईस्ट में गया, वेस्ट में गया, उस टाइप के क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस करने। रही बात कोडेड की, तो कोडेड क्वेश्चंस आपको सिलॉक्स, ब्लड रिलेशन, डायरेक्शन और इनइक्वलिटीज के चारे, चारों के चारों आपको करने, because अच्छे खासे क्वेश्चंस आते हैं। देखिए <clears throat> सिंगल लेवल एग्जामिनेशन अगर आप पोस्ट की बात करेंगे तो SO की पोस्ट है, केवल क्लरिकल या पीओ की नहीं है, तो हर चीज़ आपको वहाँ पे थोड़ी थोड़ी कंपैरेटिवली ज़्यादा मिलेगी। तो कहीं ना कहीं एग्जामिनर ये एक्सपेक्ट आपसे करता है कि जब आप जिस पोस्ट को आप टारगेट कर रहे हैं तो वहाँ तक पहुँचने के लिए जो एफर्ट आपकी तरफ से चाहिए, जो हार्डवर्क आपसे चाहिए, वो भी थोड़ा सा फिर ज़्यादा होना चाहिए। तो पेपर का लेवल अगर आप पूछे तो अच्छा खासा आता है, उस हिसाब से हमें, हमें तैयारी भी करके चलनी है, ठीक है। उसके बाद कुछ क्वेश्चंस और बच गए, जैसे कि आप प्रायोरिटी थ्री की बात की जाए तो मैंने आपको बताया तीन में डिवाइड किया, अब अल्फा न्यूमेरिक सीरीज रह गई, यहाँ से आप दो से तीन क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हो। Blood relation, coding, decoding, direction, ये आपके नॉर्मल क्वेश्चंस हो गए। नॉर्मल क्वेश्चंस मतलब सिंगल लाइनर्स या फिर पैराग्राफ वाले, ठीक है। यहाँ पे मैं हटा देता हूं, यहाँ पे आप केवल कोडेड रखिए क्योंकि कोडेड के पूछे जाने के चांसेस ज्यादा है, ठीक है। तो जो बचे हुए टॉपिक्स है वही हमको, जो उनके सिंगल लाइनर्स हैं, जो पैराग्राफ बेस्ड वाले हैं, बट उससे पहले हम क्या है, उनके जो कोडेड नेचर के, कोडेड फॉर्म के क्वेश्चंस आते हैं, पहले हम उनको थोड़ी सी ज्यादा वैल्यू देंगे because उनके पूछे जाने के चांसेस थोड़े से ज्यादा हैं।
ठीक है, तो अब जब हमने सारी चीज़ें देख ली, सारे टॉपिक देख लिए, अब कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें भी देख लेते हैं, दोनों तरीके की चीज़ें देखते हैं। देखिए अभी आप क्या है, प्रिपरेशन के फेस में तैयारी का दौर चल रहा है, अभी हमको तैयारी करनी है, ठीक है, दो महीने तक मिनिमम। उसके बाद एक टाइम आएगा जो भी हमने चीज़ें यहाँ पे प्रैक्टिस करी, ठीक है, जो भी हमने सीखा, कुछ गलतियों से सीखा, बार बार सीखा, मॉक टेस्ट दे के सीखा, क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना सीखा, वो सारी चीज़ें अब आपको इंप्लीमेंट करनी होगी एक्चुअल एग्जामिनेशन डे में। तो जिस जब आपका जब आप एग्जामिनेशन हॉल में होंगे उससे रिलेटेड कुछ और चीज़ें मैंने आपको बताई है जो आप थोड़ा सा फोकस करिए। पढ़ाई हो गई, हमने देख लिया, Reasoning समझ ली, टॉपिक देख लिए, कितने क्वेश्चंस करने, प्रायोरिटी कैसे में सब देख लिया, अब उसको इंप्लीमेंट करते हैं। तो ये जब आप एग्जामिनेशन में हो, हॉल में जाए, आपको बहुत सेलेक्टिव होना होगा क्वेश्चंस को पिक करने में। ऐसा आप कर ही नहीं सकते कि जो सामने आ रहा है पहले उसी को सॉल्व कर रहे हैं, क्यों? That will simply that might simply waste your time, because ऐसे क्वेश्चन में आप अटक सकते हो जिसकी आपने ज़्यादा प्रैक्टिस नहीं की है। तो क्वेश्चन को सेलेक्ट करना भी एक आर्ट है जो एक दिन में नहीं आएगा, एक रात में नहीं आएगा, एक वीक में भी नहीं आएगा, लेकिन हाँ दो महीनों में जब आप लगातार मॉक टेस्ट देंगे तो ये स्किल ज़रूर आपको आ जाएगा कि किस तरीके से क्वेश्चंस को पिक करना है और कैसे उनको स्किप भी करना है। आपको एक अच्छी गुड स्पीड एंड एक्यूरेसी लेके चलनी, टाइम मैनेजमेंट आपको करके चलना है, because आपके पास कंपोजिट टाइम है टू आवर्स का, उसी में आपको सारे सेक्शंस, आपकी प्रोफेशनल नॉलेज हो गई, इंग्लिश हो गया, हिंदी हो गया। जैसे कि अगर मैं SO की बात करूं तो आपके पास Reasoning मतलब सारे सब्जेक्ट्स हैं ही, तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस है। चलिए टाइम भी आपको ढाई मिनट मिल जाता है SO में। अगर आप जीबीओ की बात करें तो वहाँ पे दो घंटे, SO में आपको ढाई घंटे मिल जाता है, बट फिर भी टाइम का, अब टाइम में ये है कि ये ओवरऑल टाइमिंग है, ये आपने इसने आपको सेक्शनल टाइमिंग नहीं दी है कि इस सेक्शन को बीस मिनट में करो, पंद्रह मिनट में करो। तो टाइम मैनेजमेंट RRB एग्जामिनेशन में, कोई सा भी RRB का एग्जामिनेशन हो, टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कई बार क्या होता है स्टूडेंट को Reasoning सॉल्व करने में मज़ा आ रहा है, पूरे के पूरे क्वेश्चन सॉल्व कर दिए, टाइम का अकाउंटेबिलिटी रखी नहीं, टाइम कम बच गया, अब बाकी भी तो सॉल्व करना है। तो ये सिचुएशन में आप नहीं जाइए, इसके लिए आपको प्रैक्टिस करनी होगी, मॉक टेस्ट ज़्यादा से ज़्यादा देने होंगे, ठीक है। अब जो हमारा अभी जो फेज चल रहा है अब उसकी बात कर लेते हैं। इस दिनों में, इन दिनों में, इन महीनों में आपको करना क्या है। पहली चीज़ तो आपको हर एक चीज़ सिलेबस से रिलेटेड टॉपिक वाइज वेटेज, किसकी कितनी इंपॉर्टेंस है, किसको कितना वेटेज देना है, प्रैक्टिस करना है, वो आपको पता होना चाहिए, वो मैंने आपको आज बता दिया है, ठीक है। अब आपको एक प्रॉपर पेपर सॉल्विंग स्ट्रेटेजी बनानी है, ये क्वेश्चन मार्क का मतलब है, ये अभी आपको बनानी है, ठीक है। ये आपका काम है, ये आपका होमवर्क है, आपके पास स्ट्रेटेजी होनी चाहिए जब भी आप मॉक टेस्ट दो। देखिए स्ट्रेटेजी क्या है, मैंने आपको बता दिया कौन से टॉपिक किस ऑर्डर में पढ़ना है, कितनी देर तक कितने क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं, आपको इंप्लीमेंट करना है बस, ठीक है। मॉक टेस्ट देना है ये भी मैं बता नहीं सकता because ये तो आप जितने ज़्यादा डेडिकेटेड है ये आपका काम है, ठीक है। मेरा काम था आपको चीज़ों से रूबरू करवाना, आपको फेस टू फेस बताना कि भाई ये सब चीज़ें हैं, इतनी आती हैं, इतनी आपको करनी है। अब ये सारा आपका होमवर्क है, रिवीजन आप ही को करना है, मॉक टेस्ट आप ही को देना है। अब ये पूरा प्रिपरेशन फेज का मैंने आपको बताया, ये जो दो महीने ये आपको करना है, करना ही है, जस्ट टू मेक श्योर कि ये आपका सिलेक्शन ईयर हो।
ठीक है, बाकी सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हमने देख ही लिए थे। टाइम मैनेजमेंट से रिलेटेड कुछ चीज़ें देख लेते हैं, ठीक है। टाइम मैनेजमेंट में आप पहले ही मैं बता चुका हूँ, आरआरबी एग्जामिनेशन में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपको हर एक टॉपिक पे, हर एक सब्जेक्ट पे, बिकॉज सब में आपको sectional plus overall cut off clear करनी है। हर एक टॉपिक आपको इंपॉर्टेंट है, सफिशिएंट टाइम आपको सबको देना है, स्ट्रॉन्ग टॉपिक आपको पता होने चाहिए, एंड जो भी लगता है आपको, जिससे भी आपको डर लगता है बेसिकली वही टॉपिक आप सॉल्व नहीं करते हो, तो वो टॉपिक आपको छोड़ना नहीं है। जो भी आपका वीक टॉपिक है जिसमें नेगेटिव मार्किंग ज़्यादा हो रही है, उनको भी आपको बराबर प्रैक्टिस करना है। एंड नॉर्मल सी क्वेश्चन है, जब भी आप मॉक टेस्ट दें, कभी भी किसी भी क्वेश्चन में अटकते हैं तो उसको स्किप कर दो, उधर ही move on to the next question जहाँ पे आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। प्रैक्टिस के लिए मिनिमम रिक्वायरमेंट जो हमेशा आपको बताता हूँ, that is a good test series. अभी पूरा एक पैकेट है बैंक टेस्ट मेट जो न्यूली लॉन्च्ड है, कोड आप लगा सकते हैं Y five three seven S. अट्ठाईस सौ से ज़्यादा मॉक टेस्ट आपको मिल जाएंगे, which is more than sufficient to practice for these in these two months, ठीक है। कोई भी डाउट हो, क्वेरी हो, आप डेफिनेटली पूछिए कमेंट सेक्शन में, definitely will reply. And thank you all for joining. Have a wonderful day, take care and goodbye.